आख कि नास्कार किसंद भाहियों कैसे हैं अप लोग आज हम फिर से एक वीडियो लेके आए आप लोग के लिए जिसमें हम बात करेंगे पत्ता गोभी की खेती कैसे करें तो दोस्तों हम इससे पूरी तरह से बात करेंगे कि लगाने से पहुत रोपड यानि कि जो बीज नर्शरी में डालते हैं वहां से लेके हम पूरी उत्पादन तक बात करेंगे और यदि आप हमारी चैनल पे यदि नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को दबा लें जिससे आपको हमारा नोटिफिकेशन जरूर मिल जाए और जल्दी मिल जाए तो दोस्तों हम चलिए बात करते हैं कि पत्तागोवी की खेती कैसे करें तो किसान भाई जो पत्तागोवी की खेती करने के बारे में सोच रहे हैं उन्हें पत्तागोवी की खेती करने से पहले कुछ तैयारियों का प्रबंद कर लेना चाहिए ताकि कीट वा अन्य लगता है कि हर शमrice 70 राना पड़ता है तोड़ी सी वी लाबरवाई फसल को खराब करने में समय नहीं लेती है तो दोस्तों हम बात कर लेते हैं कि पत्ता गोवी की जो फसल होती है और पत्ता गोवीज्च के लिए पोशक ततर भर्पुर जो अच्छी जल निकास वाले भूमी होती है, वह काफी अच्छी मानी आती है, भूमी ऐसी हो, जहां खुली धूप आ सके, इसके वीजों की पुगाई तयार, पौधों की रुपाई करने से पहले खेत को अच्छी तरह से तयार कर ले, पत्ता गोबी की खेती जो होती है, नम भूमी हो और जिसका पी कौन सी है तो पता-गोभी की कई अनत किसमे हैं जिने रंग रूप और आकार के आधार पर बाटा गया है पता-गोभी की किसमे कुछ इस प्रकार के की जिसमें हम अगेती फसल की बात करें तो अगेती फसल के लिए उपयुक्त किस्मों को जो प्रमुक्त माना गया है जिसमें प्राइड आफ इंडिया गोल्डेन एकर मिनाक्षी पुसा मुक्ता एवं मित्रा सामिल है मध्यम किसमे अधि बात करें तो इसमें पुसा मुक्त औ देनिस वाल हेड है, पुसा हीट है, टायर्ड, गड़ेश, गोल, रेडर कैबेश, हरी रानी कोल और कोपेन हेगन, आधी ऐसे जो पच्छेती किसमे है, वो सामिल है, इन किसमों के अलामा जो होता है, गुद्डिवाल 65, माहिक रांती, बीसी 90, इंदू, SN 183, प्रमुक जो किस में है, वो सामिल है, अब बात कर लेते हैं दोस्तों कि पतागोवी की खेत की तयारी कैसे करे, तो पतागोवी की फसल लगाने से पहले, किसान भाई, खेत को अच्छी तरह से तयार कर ले, इसके लिए उन्हें सबसे पहले खेत की अच्छी तरह से हैरो लगा कर जुदाई क करनी चाहिए फिर मिट्टी पलट वाले हल से जुताई कर दे ताकि पिछली फसल के आउसिस और खर्पतवार उसमें दब जाए और फिर खेत को आर्ट से दस दिन के लिए ऐसे खुला छोड़ दे इस पीच खेत की मिट्टी में अच्छे से धूप लग जाती है और फिर खेत क लगाने के लिए तैयार भी हो जाएगा और जो खर्पतवार उगने वाले होंगे वो भी सारे सारे नस्ट हो जाएंगे अब बात कर लेते हैं पत्तागोवी की फसल में खाद एवं जो उर्वरत देना चाहिए वो कैसे देना चाहिए कितना देना चाहिए तो खेत की विसलेसर अवस्य कर ले या मिटी का सही पोसक वितरर करने का सबसे बढ़िया तरीका है पत्ता गोवी के फलों को बढ़ा होने और अच्छा उपादन के देने के लिए पोसक ततों से भरपूर मिटी की जरूरत होती है किसान भाईयों को पत्ता गोवी के पोधों को खेद में लगाने से दो हफते पूरों खेद में सड़ी हुई गोबर की खाद को डाल कर मिटी की अच्छे से जुताई करना चाहिए तथा पौधों के दो या तीन सब्ता पस्चात रुपाई जब हो जाए उसके पस्चात छोटे पौधों में खाद की उपयुक मात्रा डाल दें इसमें यदि आप रहसाने को डालने की सोच रहे हैं तो अधिकतर क्या होता है ट्रीप सिचाई और फर्टिगेशन का इस्तिमाल किया जाता है इसमें किसान भाई पोटेसियम नेट्रोजन फास्पोरत जैसे पोसक युग्त और अरोका का इस्तिमाल करते हैं अब बात करते हैं पोटोगे पतागोभी के पोधों को लगाने का जो समय होता है और कौँ सा तरुटा होता है तो पतागोभी का पोधा पाला सहान करने में सक्षम होता है वह पाला भी अच्छे से सहन कर लेता है किन्तु बसंत का जो बसंत रितु का पाला होता हो पौधों को पूरी तरह से प्रभाववित कर सकता है चोटी पौधे निम्न गुड़वत्ता वाली पत्तियों अभिक्सित सीरो और निम्न गुड़वत्ता वाली फसल का उत्पादन करेंगे इसलिए फसल के विजो को लगाने के लिए उचित समयंदराल पर ध्यान देना चाहिए वसंत रितु के मौदम में मौसम में वसंत रितु मुझसे मतलब यह है कि जो की फरवरी से स्टार्ट हो जाता है उस समय यदि आप रुपाई करते हैं तो आपको काफी अच्छा उपज मिल लेगा जिसे आपको काफी लाबदार होगा पतागोवी की फसल के लिए के अच्छे विकास के लिए यदि हम बात करें तो आप लोग कुछ बातों को ध्यान जरूर देना चाहिए जैसे कि प्रती हेक्टेयर के खेट में यदि आप जो बीज दर है वो 250 से 400 ग्राम तक रख सकते हैं और प्रती हेक्टेयर के खेट में पौधो की संख्या की बात करें तो 20,000 से 40,000 तक हो सकती है एक खेट जो होता है 2.47 एकड या तो 10,000 स्क्वाइर मीटर के हिसाब से होता है पौधो पक्ति में जो पौधो के मध्ध 40-70 सेंटीमीटर की दूरी रखना चाहिए तथा पक्तियों के मध्ध 6-90 सेंटीमीटर की दूरी रखना चाहिए अब बात करते हैं कि पत्ता गोभी की फसल में जो लगने वाले कीड़े हैं और बिमारियां हैं वो कौन-कौन सी हैं तो पत्ता गोभी की फसल तयार होने के दवरान उसमें कई तरह के कीड़े और बिमारियां लगने का खत्रा बढ़ने लगता है यह एक ऐसी फसल है जो कई सारे कीलो को अपनी ओर आकर सिद करती है हमें अपनी फसल को हाने पोचाने वाले कीलो और बिमारियों के बारे में जानकर उनके अनकूल तरीका अपनाना चाहिए इसके लबाँ अपनी फसल को कीलो और बिमारियों से बचाने के लिए हमें किसी लाइसेंस प्राप्त योग के ब्यक्ति से भी सलाह लेना चाहिए यहाँ पर आपको पत्तागोवी की फसल में लगने वाले समान कीलो और बीमारियों के बारे में बता रहे हैं जिसे आपको काफी मदद मिले गया तो पत्तागोवी की फसल में लगने वाले जो किरे हैं वो है छोटी बड़ी सफे तितलिया जो होती है इस तरह का किरा पत्तागोवी के पौधों की पत्तियों के नीचे अपने अंडा देकर उन पर लावा छोड़ देता है और पत्तियों को खा जाता है जो दूसरा है पत्तागोवी के पौधो पर एफिड नाम का कीड़ा उनकी पत्तियों को खाकर नस्ट कर देता है यह कीड़े ग्रे और हरे रंग के होते हैं कबूतोर और अन्य छोटे पच्छी भी इस तरह की फसल को खाना जो है पसंद करते हैं अब बात करते हैं दोस्तों कि उसमें कौन सी बिमारियां होती है तो अल्टर नेरिया लीफ इसपार्ट पत्तागोवी की फसल में फपूंद के रूप में आक्रमर करता है यह पोधों के तने पर गजरे धब्बे और पत्तियों पर भूरे धब्बे बना देता है जिससे छोट और पुराने पोधों को प्रभावित करता है यदि समय पर इसका उपचार ना किया जा तो पत्तियां पीली पलकर गिरने लगती है तो इसके उपचार के लिए आप क्या करेंगे कोई भी फंगी साइट जो की अच्छी आपके मार्केट में मिल रही हो और काफी कारिगर हो जाप छिरिका आप कर सकते हैं जैसे कि जिसमें आता है साफ नाम की एक दबाा आती है एक विटमील नाम की दबा आती है यह सब दवाएं आप छिरिक सकते हैं पत्ता गोवि के पोधों पर जैंन्थोमओनस कैपेस्ट्रिस एक बिक्ट रियल बिमारी है जो मुखय रूप से पौदों की सता को संक्रमित करता है कीड़े और बीमारी नियंतरर के उपाई जो है वो कुछ इस तरह है जो बीज हम इस्तमाल करें वो किसी भी अच्छे कमपनी का यूज करें जिससे कि हमें बाद में ज़्यादा परसारी ना हो अस्थानी बीमारी से बचाव के लिए संकर और प्रतिरोधी किसम का ही उपयोग करें पतागोबी की फसल को जाली से ढख कर उन्हें कुछ किलो से बचाया जा सकता है खेत में अधिक खाद का उपयोग करने से बचे कबुतर के हमले के लिए तार की जाली का इस्तमाल कर सकते हैं आप फसल की कटाई कर उनके अवसेसों को इखठा कर फेकने में अल्टरनेटिया लीप इस पार्ट से बचा जा सकता है पीलो और बिमारियों पर प्राक्रितिक रूप से नेतर पाने के लिए फसल चक्र का इस्तमाल आप कर सकते है पत्तागोवी की प्रधावार और लाप के बारे में बात करें तो पत्तागोवी की फसल में बीज बुगाई से लेकर पौध रुपाई का कार 18-38 दिन के बीज में हो जाता है इसके बाद फसल को तयार होने में लगबग 75-88 दिन का समय लग जाता है कुछ किसमें बहुत जल्दी बढ़ने वाली होती है जो से 55 दिन में ही कटाई के लिए तयार हो जाती है एक हेक्टेयर के खेट से जो पत्तागोवी की फसल होती है वो 60 दन 30 से 70 टन की पैदावार हो सकती है इसके अलामा अनुभवी किसान इसके एक हेक्टेयर के खेट से 80 टन से भी अधिक पैदावार ले रहे है जिस हिसाब से किसान भाईयों की पत्तागोवार जाता है